डियर स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है संविधान का चल रहा है। कठोर संविधान के गुण अवगुण पढ़े। अब हम पढ़ेंगे एक अच्छे संविधान की विशेषताएँ। अच्छा संविधान, पॉइंट नंबर एक है लिखित संविधान, रिटन कॉन्स्टिट्यूशन। अच्छा संविधान लिखित होना चाहिए ताकि सरकार के अंगों की शक्तियों के बारे में कोई विवाद पैदा ना हो। पॉइंट नंबर दो है संक्षिप्त, ब्रीफ। एक अच्छा संविधान वह होता है जो संक्षिप्त होता है। लंबा और विस्तृत संविधान सरकार के कामकाज में रुकावट पैदा कर सकता है। लंबे संविधान में कई बातों को बढ़ा चढ़ाकर पेश किया जाता है। कुछ अनुच्छेद तो ऐसे होते हैं जिनका अर्थ ही नहीं निकाला जा सकता है। अगला पॉइंट, पॉइंट नंबर तीन है न्यायपालिका की स्वतंत्रता, इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी। न्यायपालिका की स्वतंत्रता एक अच्छे संविधान की मुख्य विशेषता है। यदि न्यायपालिका कार्यपालिका और विधानपालिका के नियंत्रण से मुक्त नहीं होगी तो लोगों को न्याय नहीं मिलेगा और न्याय पैसे के तराजू में तुल जाएगा। किसी भी सरकार की श्रेष्ठता जानने के लिए उसकी स्वतंत्र न्यायपालिका सबसे बड़ी कसौटी है। अगला पॉइंट है लचीला और कठोर, फ्लेक्सिबल एंड रिजिड कॉन्स्टिट्यूशन। एक अच्छे संविधान के लिए लचीला होना और कठोर होना दोनों ही शर्तें जरूरी है। लचीले संविधान को राजनीतिक और आर्थिक परिस्थितियों के अनुसार बदला जा सकता है। कोई भी संविधान स्थायी रूप धारण नहीं कर सकता। अच्छा संविधान कठोर और लचीले का मिश्रण होता है। पॉइंट नंबर पाँच है मौलिक अधिकारों की व्याख्या, प्रोविजन ऑफ फंडामेंटल राइट्स। संविधान में मौलिक अधिकारों का अंकित होना अति आवश्यक है। मौलिक अधिकार ही नागरिकों को सरकार के प्रति आदर की भावना पैदा करते हैं। मौलिक अधिकार ही सरकार की निरंकुश शक्तियों पर प्रतिबंध का काम कर सकते हैं। और अगला पॉइंट नंबर छः है संविधान की व्याख्या का प्रावधान होना चाहिए। एक अच्छे संविधान में व्याख्या का प्रावधान होना चाहिए। व्याख्या करने की शक्ति साधारणतः न्यायपालिका के पास होनी चाहिए। भारत और अमेरिका के संविधानों में व्याख्या का प्रावधान दिया गया है। संविधान सर्वोच्च होना चाहिए। सरकार का कोई भी अंग संविधान का उल्लंघन ना करे। एक अच्छा संविधान लोगों की इच्छाओं के अनुरूप होना चाहिए और गतिशील भी होना चाहिए। ये थे हमारे अच्छे संविधान के गुण या विशेषता कि संविधान कौन सा सही होता है। Thank you.